नमस्कार, मैं रामकेश मीना, सहायक प्रोफेसर प्राणीशास्त्र विभाग, राजकीय महाविद्यालय बारह। आज का जो ये मेरा टॉपिक है वो बीएससी भाग द्वितीय का है। पेपर प्रथम जो होता है एनिमल डाइवर्सिटी पार्ट सेकंड, इसमें टॉपिक Palaemon या मैक्रोब्रैंकियम मालकॉमसोनाई है। उसमें उसके बारे में हम आज पढ़ेंगे। यह जो एनिमल है अलवण जलीय स्रोत है जो मध्य भारत है और तमिलनाडु तक अच्छी मात्रा में पाया जाता है, इसीलिए इसको यहाँ आर्थ्रोपोडा संघ के अध्ययन के लिए एक सुगम एनिमल के रूप में देखा जाता है। इसकी वर्गीकरण स्थिति देते देखते हैं तो संघ आर्थ्रोपोडा का ये प्राणी है, फाइलम आर्थ्रोपोडा है, सब फाइलम इसका मैंडिबुलेटा है। क्लास या वर्ग जिसको हम कहते हैं वो क्रस्टेशिया है, सब क्लास मैलाकोस्ट्रेका है, order Decapoda, sub order Natantia, family Palaemonidae, genus Palaemon और स्पीसीज मालकॉमसोनाई। ये जनरल जो स्ट्रक्चर दिख रही है आपको, एक Palaemon की जनरल स्ट्रक्चर है, जिसमें एक आगे की तरफ रोस्ट्रम भाग निकला हुआ होता है जो आरे के समान होता है। इसका ये शिरोवक्ष भाग कहलाता है। शिरोवक्ष भाग के रोस्ट्रम और शिरोवक्ष भाग जहाँ से दिखाई देता है उस जगह एक ऑर्बिटल नॉच होती है। ऑर्बिटल नॉच से कंपाउंड आई का एक स्टॉक निकलता है, ऊपर कंपाउंड आई की संरचना होती है। इसके पश्चात ये शिरोवक्षीय भाग है। शिरोवक्षीय भाग में कुछ उपांग है जो निकले होते हैं, उसमें एंटीन्यूल है, एंटीना है, मैक्सिलीपीड्स होते हैं और चलन टांगे होती है। ये जो पोर्शन दिखाई दे रहा है ये पोर्शन है उदर वाला भाग। उदर वाला भाग इसका छह खंडों से मिलकर बना होता है जो कि आपस में आर्थ्रोडियल मेम्ब्रेन के द्वारा हिंज संधि, हिंज जॉइंट जिसको कहते हैं, उसके द्वारा आपस में जुड़े होते हैं और इस प्राणी का शरीर कोमा की तरह हो जाता है। इसके प्रत्येक उदरीय खंड है वहाँ से उपांग निकले रहते हैं जो तैरने में सहायक होते हैं, जिन्हें प्लवपाद कहते हैं, प्लियोपोड्स कहते हैं। और अंतिम जो खंड है उधर का, उससे एक संरचना टेल्सन निकलती है, उसके नीचे की तरफ एक यूरोपोड होता है जो कि इस प्राणी को ऊपर उछलने में सहायता करता है, तैरने में सहायता करता है। ये इस प्राणी का सामान्य एक जनरल स्ट्रक्चर है। इसके जो उदर भाग में प्लियोपोड है तो इसके शिरोवक्ष भाग में चलन टांग है। चलन टांके पांच है इसमें। प्रथम और द्वितीय चलन टांगे लंबाई में बड़ी होती है, जिनको फर्स्ट और सेकंड चिलेट लेग्स कहते हैं। थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, तीसरी, चौथी और पांचवी चलन टांग है वो नॉन चिलेट होती है, केवल वॉकिंग के काम आती है। जो चिलेट लेग्स है या कीलाभ टांगे जिनको कहते हैं, ये किसी चीज़ को पकड़ने में, शत्रु से लड़ाई करने में और अपनी सुरक्षा में काम आती है और भोजन को पकड़ के मुख तक लाने में भी ये काम करती है, तोड़ने का कार्य भी ये करती है। इसी तरह फिलर्स ऑफ एंटीन्यूल है, प्रसंग का है और श्रृंगिका है, एंटीना। इसके साथ में मैक्सिलीपीड्स पाए जाते हैं जो कि मुखांग के एक भाग है। अब इसकी सामान्य संरचना के साथ में अब हम इसके आवास, स्वभाव एवं आवास को देखते हैं। यह जनरली स्वभाव में ये रात्रिचर होता है, दिन के समय तली में नीचे आराम करता है और गोधूली बेला को ये ज़्यादा सक्रिय रहता है और रात्रि में ये ऊपर की तरफ आता है। यह प्राणी मांस खाता है, सर्वाहारी प्राणी कहते हैं इसको, मांस खा सकता है, एनिलिड्स जंतुओं को खा सकता है, मलबे को खा सकता है, इसलिए हम इसको सर्वाहारी प्राणी भी इसको कह सकते हैं। इसके बाह्य आकार की हम देखते हैं तो बाह्य आकार की में इसका जो शरीर है वो दो भागों से मिलकर बना होता है। पहला भाग होता है इसका शिरोवक्ष और दूसरा भाग होता है इसका उदर। जनरली इसकी जो बाह्य आकार की में आकृति एवं परिणाम परिमाण के बारे में अगर हम देखते हैं तो आकृति इसकी कौमा रूप, जिस तरीके से ये कौमा है, यह कौमा जिसको बोलते हैं, इस तरीके से होती है। तुर्क रूप भी बोल सकते हैं, कौमा रूप होती है इस तरीके से, कौमा रूप होती है। और इसका जो परिमाण है वो ढाई सेंटीमीटर से लेकर नब्बे सेंटीमीटर तक बड़ा हो सकता है। जनरली पाँच सेंटीमीटर, दस सेंटीमीटर, पंद्रह सेंटीमीटर तक के आकार के जंतु ज़्यादा पाए जाते हैं, लेकिन कुछ केरल में एक प्रजाति पाई जाती है जो नब्बे सेंटीमीटर तक लंबी होती है, उसको दैत्याकार Palaemon बोलते हैं। इसका रंग है जो न्यूली एनिमल्स है या जिसको हम एबेस कहते हैं, छोटे बच्चे हैं, वो पारभासी सफ़ेद रंग के होते हैं, जबकि जैसे जैसे एनिमल पुराना होता जाता है उसका कलर भूरा और भूरा नीला इस प्रकार का होता जाता है। रंग। इसके बाद में शरीर के विखंडीकरण, विखंडीकरण शरीर के भाग, शरीर के विखंडीकरण से मीनिंग यह है कि इसका शरीर कितने खंडों का बना होता है। तो वैसे Palaemon का शरीर 19 खंडों का बना होता है और उनमें से 13 खंड है वो शिरोवक्ष भाग में पाए जाते हैं, जिनमें 5 खंड मुख के हैं और 8 खंड थोरेक्स वक्ष के हैं। इन सबको मिलाकर ये शिरोवक्ष कहलाता है। और एब्डोमन के 6 खंड है, इस प्रकार ये 19 खंडों से मिलकर बना होता है। शरीर के जो भाग है इस प्रकार से इसमें आप देख सकते हो, शिरोवक्ष जिसको सेफेलोथोरैक्स कहते हैं, दूसरा उदर या एब्डोमन कहते हैं, जो कि आपके सामने ये मैंने अभी बताए हैं। इसमें बाह्य छिद्र, बाह्य छिद्र अगर हम देखते हैं तो बाह्य छिद्र इसके शरीर पर एक मुख होता है जो रोस्ट्रम के नीचे मध्य अधर भाग पर होता है। एक गुदा भाग होता है जिसको हम गुदा बोलते हैं, वो अंतिम खंड के नीचे पाई जाती है। इसी प्रकार इसके जो एंटीना है, एंटीना के कक्षांग भाग के अंदर की तरफ, एंटीना के कक्षांग भाग के अंदर की तरफ वृक्क छिद्र पाया जाता है। एंटीन्यूल के कक्षांग भाग के अंदर की तरफ ग्रीन ग्लैंड्स का छिद्र पाया जाता है। जो मादा है, मादा जननांग छिद्र वो तीसरी जोड़ी चलन टांग के कक्षांग के अंदर की तरफ पाया जाता है, जो कि एक लेयर से ढका हुआ होता है। और नर में पांचवी जोड़ी जो चलन टांग है उसके अंदर की तरफ ढका हुआ ये पाया जाता है। अब हम देखते हैं तो इसका बाह्य कंकाल, इसका बाह्य कंकाल आपको बाहर से देखने पर ऐसे दिखेगा कि किसी कठोर आवरण से ढका हुआ है, इसीलिए इसको ऑर्डर क्रस्ट, सॉरी, क्लास क्रस्टेशिया में रखा गया है। क्लास क्रस्टेशिया में इसलिए रखा गया है, ऐसे प्राणी जो कि जिनका शरीर कठोर बाह्य कंकाल से ढका होता है। तो इसका जो शरीर है बाह्य कंकाल, उसमें एक काइटिन की बनी हुई परत होती है जिसमें कैल्शियम और लवण होते हैं, उनसे बनी होती परत है जिससे ढका होता है। जो अपन देखते हैं बाहर से तो वो काफ़ी कठोर होती है। तो इसका जो शिरोवक्षीय भाग है, वो शिरोवक्षीय भाग कई प्लेटों को मिलकर बनाता है, लेकिन वो प्लेट आपस में जुड़ जाती हैं और एक कैरापेस, जिसको हम क्या कहते हैं, कैरापेस या कटक, स्क्लेराइट्स भी कह सकते हैं, स्क्लेराइट्स होती है इसकी बाहर की प्लेट्स जो आपस में जुड़कर इनको ढकती है, जो साइड में फिर निकल के साइड तक ढकती है, उसमें गिल कवर भी आ जाता है, गिलों को भी कवर के, तो उसको ब्रैंकोस्टेगाइट बोलते हैं। और इसके जो उपांग है, ये उपांग भी ढके हुए रहते हैं कैल्शियम की परत, कैल्शियम सॉरी काइटिन की परत से। इसकी जो उदर भाग है, उदर भाग के जो खंड है, उदर भाग के खंड भी इसी प्रकार से एक काइटिन की बनी हुई परत से ढके होते हैं और इनके बीच-बीच में हिंज जॉइंट पाया जाता है, जिससे कि ये मूवमेंट कर सकते हैं। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि मैल जो Palaemon जो है, Palaemon की संरचना एक तुर्क रूप में या कोमा के रूप में पाई जाती है, जिसका सामान्य विवरण यहाँ पर इस प्रकार है।